नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का टुडे Talk की इस वीडियो में। काफ़ी अच्छी अपडेट निकल कर आई है राजस्थान विद्युत विभाग की तरफ से। फाइनली दोस्तों, जो 6000 पदों पर Technical Helper की भर्ती की बात की गई थी उसके ऊपर एक स्वीकृति मिल गई है। 1512 पदों के ऊपर अब ये भर्ती होनी है। पहले मैं आपको बता दूं कि बजट घोषणा पत्र के अंदर 6000 पदों पर भर्ती करवाने की बात की गई थी, बाद में आनाकानी की गई कि भर्ती नहीं करवाई जाएगी, विभाग के अंदर पद खाली नहीं है। लेकिन फाइनली अब सहमति हुई है कि 1512 पदों के ऊपर ये भर्ती करवाई जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी खबर है। आप देख रहे हैं कि राजस्थान में लगातार भर्तियों का सिलसिला जारी है और नई भर्तियां जो निकलने वाली थी वो भी धीरे-धीरे निकल रही है। हालांकि उतने पदों पर नहीं है जितनी हमें उम्मीद थी, फिर भी भर्ती निकल रही है, ये काफ़ी अच्छी बात है। पहले 6000 पदों की भर्ती को मना कर दिया गया था कि ये भर्ती नहीं होगी जब इसकी मांग की गई, लेकिन बाद में 1512 पदों के ऊपर इस भर्ती को स्वीकृति अशोक जी गहलोत ने दे दी है और जब स्वीकृति मिल गई है तो विभाग जल्दी इसका Notification जारी करेगा। ये बेसिकली दोस्तों बता दूं आपको Technical Helper की पोस्ट है, इसके अंदर सभी 1512 पदों के ऊपर, और Technical Helper की पोस्ट के लिए कम से कम जो उम्र सीमा है वो 18 वर्ष इसमें रखी जाएगी। अधिकतम हम Notification में देखकर ही आपको बता पाएंगे। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करूं तो 10वीं पास लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ में दोस्तों आईटीआई इसमें कंपलसरी रखा जाएगा, ऐसा मेरा मानना है कि आईटीआई के बिना Technical Helper की पोस्ट के ऊपर रिक्रूटमेंट नहीं होगी। मैं सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूं तो एग्जाम होगा और एक आपका स्किल का इसके अंदर टेस्ट भी हो सकता है। जैसे ही Notification आएगा मैं आपको अपडेट दे दूंगा। अभी फिलहाल Notification जारी नहीं हुआ है, लेकिन जल्दी Notification जारी होगा। अगर आप ये वीडियो 2-4 दिन बाद में देख रहे हैं तो एक बार आप चैनल पर विजिट कर लीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगा Notification का, अगर Notification आ जाएगा तो। और अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो की Notification आपको मिले। हम आपको भर्तियों से संबंधित सही और सटीक जानकारी देते हैं, कैसे आपको तैयारी करनी है, सिलेबस वगैरह डिटेल से आपको चीज़ें बताते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में आपको जानकारी देते हैं। साथ में जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होते हैं उनके वीडियो लेकर आते हैं, जहां से आपको बहुत अच्छा मोटिवेशन मिलता है, किस तरह से एग्जाम क्रैक करने होता है और किस तरह से सिलेक्शन होता है। ये सभी जानकारी आपको इस चैनल पर समय समय पर दी जाती है। तो चैनल डेफिनेटली आपके लिए हेल्पफुल है, आप जरूर SUBSCRIBE कर लें। एक हमारा Telegram Channel है जिसके ऊपर हम आपको अच्छी अच्छी अपडेट्स देते हैं, तो Telegram Channel है उसको भी आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूं। ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस जानकारी के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। Thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।